शरीर को सजाने में प्रियता है लेकिन पवित्रता क्या है ये ग्यान नहीं है शोचाचार की पवित्रता का बिल्कुल ग्यान नहीं है बस सजाने की प्रियता है बाहर से चिकना दिखना चाहिए लेकिन वो पवित्र है कि नहीं उसको ग्यान नहीं है बिल्कुल पता ही नहीं सोचाचार का पशुत आचरण है देखने को मिलते हैं खड़े-खड़े लगुशंका कर रहे हैं मुँमे बीड़ी ऐसे वही जनिंद्री को छुआ ऐसे कर रहे हैं ना हात दो ना आचमन कर ना न पेर दो ना बिल्कुल पशुता का आचरण है भला पवित्र शरीर है तो मन तुम्हारा पवित्र कैशे हो शकता है तुम्हारे आचरण पवित्र है तुम्हारा शरीर पवित्र है शौच गए वेशे बादे से हाथ दोया उससे बादे से निकल पड़े कपड़ा वेशे सवा पवित्र पूरे घर में वो पूरा घर पवित्र है पर समझते हैं कि हम बहुत स्वक्ष बहुत बी आईपी है बी आईपी का मतलब बहुत अपवित्र हैं उनको एक ज्यान नहीं और एक रंग चड़ा है नए समय में जूता मोजा पहन कर भोजन पा रहे हैं देखो भोजन पाने जाए इतनी पवित्रता तो हमने गाउं में देखिए बिल्कुल सास्त्र नहीं जानते हैं कुछ नहीं पर भोजन पाना है तो हाथ पैर दोए और लकड़ी के पीड़ा में बैठके और जय भगवान हाथ जोड़ करके जमीन पर बैठके भोजन पाय आज चैयो चमडे का जूता हो जाए ध्यान रखना चमडे की बेल्ट पहनने वाला और चमडे की जूता पहनने वाले को गव हत्या का पाप लगता है अगर उग इन पश्रूमों से जो चमडे निकाल कर निर्मान किया जाता है जूता विल्टा दी ये जो ग्रेष्ति जन इनका प्रीउक करते हैं तो उशे गव हत्याका दंड मिलता है क्योंकि आप पहनते हैं उश में आप सायोगी हुए आप उसको प्रोसान बढ़ा रहें गव हत्या का ये अब वोस अब पहने वोस वह इस सूं नहीं किया हांथ नहीं धोया चरण नहीं धोय आचमन नहीं किया तो आप तो आप अवित्र हैं अरे लगु शंका के क्या है सौच होने के बाद नहीं चे विचार बिलकुल सूने हो गया है बस सरीर आराम पशु की तरह सरीर आराम जब तुम्हारा सरीर पवित्र है तो आचरण पवित्र होंगे तो पाप बनेगा पाप से तुम्हें सरीर को दुख भोगना पड़ेगा बिल्कुल समझ खतम होती चली जा रही कलिकेवल मलमूल मलीना ये नाला प्रकार के पापा चरणों की जो हमारी प्रवत्ती बढ़ती जा रहे हैं उसका कारण है खान पान अपवित्र शरीर अपवित्र हमने देखा है वो आपको मजाक्स लगेगा भोजन पाने के समय घर के जितने भी वैसक जन होते थे जब कच्चा भोजन पाया जाता था तो उपर के वस्तर उतार देते थे एक धोती नीचे पहने वए ऐसे पाते देखा बाद में बिचा कितनी पवित्र था क्योंकि कपड़े पहन कर बाहर कारे हूँ और ऐसे जल ले करके ऐसे आत्मन करें, हाथ जूड़कर परोशने में अगर कहीं रोटी छुगई परोशने वाले को तो दाट लगती थी, पूरी रसोई जूटी करेगी, रख यही थाल, हाथ दो दूसी थाल मिला, आज उसी से अमुक ले रहा है उसी से अमुक ले रहा है वो सराप पिने वाला है, मांस खाने गंदे आचरंग, उसी से आप ले रहे हैं, वो तो समाज में चलता है समाज में तो समाज को लेके चलना ही पड़ेगा भाई समझो पवित्रता अति अनिवार है इसे आप समझो अगर आप पवित्र पशुओं जैसे तो आपकी बुद्धी भी पशुओत आचरंग करेगी आसुरी भाव को पराप्त हो जाएगी पवित्रता शरीर की आपको एक फल देगी कि आपका मन पवित्र होने लगेगा क्योंकि शरीर से आसक्त मन है और मन से आसक्त आप हो जहां आपका मन पवित्रा अच्छे विचार अच्छा मार्ग अच्छा निरने बुद्धी करेगी आपको आनंद मिलने लगेगा ऐसे नहीं है कि आप जैसे पसुवत आचरण करें बड़ी अपवित्रता बढ़ रहे है अपवित्रता को तो कोई समझी नहीं रहा है इस विचार करो यार मतलब कहां पहुँच रहा है हमारा ओ कहते बी आईपी लोग है वाह है ये बी आईपी लोग अरे बिना जल के कैसे प्रक्षालन हो जाएगा कैसे आप पवित्र कैसे पर पवित्र होना किसको चाहिए वो तो पसुवत आचरण है कलिकेवल मलमूल मलीना पाप पयोनिध जन्मन मीना जैसे मचली जल में ही केली करती है ऐसे कलियूगी प्राणी का मन पाप में ही केली करना चाहता है अप अभीत्र विचार किसी किसी मलिनताएं बढ़ती चली जा रही है रश्वई अभी बनकर तयार नहीं हो खड़े-खड़े वही रश्वई क्या पश्टा है अरे एक बार बन जाए उसे थाल में लगाओ हम नहीं कहते हैं तुम भगवान का भोग लगाओ जाके नहीं भैश्ट नहीं भजन करो कम से कम थोड़ी तो पवित्रता एक बार थाल लग जाए हात जूड़ो अन कोई प्रणाम करो अन ब्रह्म उपनिशद में आता है यह अन ब्रह्म है उसे प्रणाम करो वह हमारे जीव हमने दिखा है पहले बरात आती थी तो पटियां भी जाए जाती गोबर से जमीन लिपी होती थी दो आदमी पात्र ले खड़े सब के हाथ पर दुलाए सब बैठ गए फिर सब को परोशा माताय मंगल गीत गा रहें परोशा जा कितना पवित्र होता था आज कोई शा कमई मिलेगा जो सराब न पिये हो कोई शा कमई मिलेगा जो उद्धंडता न कर रहा पसुता बढ़ रही ना कैसी कल्यान का तो सब्द ही नहीं उनको की कल्यान के उनका यही कल्यान है बस जनेंदरी रसेंदरी की तरपती होती रहे उतना ही हो सब कुछ समस्ते है ग और ये काल का भी काल है देखो नाम अगर जिव्या पे बिराजमान है तो अपवित्रह पवित्रोवा शर्वा वस्थांगतो पिवहा यहाई स्मरेत पुंडरी काक्षम सवाया भ्यंतर हसुचिए बाहर भ्यंतर से पवित्रोवा पर यदिया आपने सदाचार का पालन नहीं कि या सौचा-चार का तो नाम में रूची होगी नहीं ध्यान रखना अगर कोई ऐसे नाम में रूची जब मनाया मुझ उठाया जब मनाया कैसी कैसी पशुता है चुडिया की तरह चुनते रहते हो अरे एक बार दो बार तीन बार एक अपने भोजन का समय निश्चित करो थो